मैं इसले नहीं डरता हूँ क्योंकि मुझे पुण्ड विश्वास है कि अगर वो 10, 20, 30 कुछ भी लगा के आ रहा है तो ये इंडस्ट्री जो उसको लौटाती है वो करोडो रुपे से अधिक की ग्यान, चीजे, जन्दगी लौटाती है तो उसके लायक भी नहीं था आप ये सोचे कि अगर आज आपको नेट्वर्क मार्क्टिंग ना मिली होती अगर आप डारेक्ट सेलिंग ना जानते अगर आज आज आपको किसी ने डारेक्ट सेलिंग के दुरिया में ना लाया होता तो क्या आपकी जिन्दगी वैसी होती जैसी आज है क्या आप वैसे होते जैसे आज है है आपके अंदर जो लीडर पादा हुआ है आपके अंदर जो सोच पादा हुई है यह डारिक सरींग की देर है यह पैसों से नहीं मिलती यह पैसों से नहीं का अरे दस हजार क्या सालाइल लाक रुपय भी लगाने में डरो मत अरे लगा हमारे हारखा सबसे बड़ा खारण है हम पैसा लगवाने में तर्पते हैं हमें लगता है यह तो घरीब है अगर इसका डूब गया तो हमको बद अरे घंटा बद्दुआ देगा घंटा बद्दुआ दोगे तुम सलाम जी तुम भेल होगे तो मैं रिजर रिजर तुमसे हो नहीं पाया तो मैं खराओ और अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हारी और सफलता के लिए कोई और जिम्मेवार था तो साला जिंदगी भर नहीं साथ जनम का सफलता रहोगे तुम मैं खहासे आजिम्मेवार थे को समझे आप किसी के भी और सफलता के जिम्मेवार नहीं सिर्फ अपनी झोड़के आप किसी के भी औसफलता के जिम्मेबार नहीं है सिर्फ अपनी जोगे कभी इस दुख में मत जाईए कि मैंने उसका लगवा दिया था और उसका अरे आपने उसको कुछ दिखा दिया था उसका राहू के तु साला सब खराब चल रहा है और वो कुछ नहीं हो जाएगा आपने काम की याद और एक बात याद रखे अगर कोई भी इंसान इस दुनिया में गरीब है दुख में है तो क्या वो आपकी चलते है क्या आपका कंट्रिबूशन है उसकी गरीबी में क्या आपने उसे गरीब रखा है वो अगर गरीब है तो प्रकृति के चलते है अपने पूर्व जनम के कर्मों के चलते है या फिर ईश्वर या फिर ब्रम्हांड की किसी शक्ती के चलते है या फिर अपनी सोच विचार आदतों के चलते है चरित्र के चलते है ज्यान के चलते है आप क्या उसकी गरीबी में कोई कंट्रिवेशन नहें लेकिन अगर वो गरीब इंसान इश्वर किसी भी माध्यम से आप तक भेशता है तो आपको ये मानना चाहिए कि इश्वर मुझे उस इंसान की गरीबी को दूर करने का माध्यम बना जाए